बारा साल से 17-18 साल के बीच में लगबख बारा करोड बच्चे हैं। दूसरी चीज जो भी भारत में हमारे पास पहली वेव और दूसरी लहर के बारे में वैग्यानिक साक्ष हैं। उसके इसाब से इस उमर में बहुत जादा समस्या नहीं होती। जादातर कोविट बिमारी जो है माइड या एसिम्टोमाटिक होती है। हॉस्पिटल में दाखिल करने की अमिर्तु की संभावना बहुत ही कम या नगन्य होती है। इन बातों को मद्दे नजर रखते हुए यह देखा जाएगा कि केवल वही एडॉलसेंट किशोर जो बालक हैं बारा से सतरा ठारा सार के जिनको बाकी बिमारियां हैं, सीवियर बिमारियां। जाहिए उनके बारे में अभी भिशार विमार्ष होना है वो लिस्ट बनाया जानी है. में आभी regular और बर्छ जाहिए सब्सक्राइगा वेक सीवियर को बिमारिया, जू पर दनी जा रहिए बीयोगिया जाएगा। हमारी पहली प्राथमिक्ता है कि सभी वयसकों को इस साल के आखीर तक टिका मिल जाएगे जो बच्चे हैं 12 साल से उपर 12 से 17 जो आ है अला कि 18 से उपर तो लगी रहा है ऐसे लोगों को जिनको कोई गंभीर बीमारी है सबसे पहले उनको प्राथमिक्ता दी जाएगी और बाकी जो अभी नॉर्मल वैक्सिनेशन चलना है उनको दिया जाएगा बिल्कुल ठीक है आपने कि इस समय जिन किशोरों में गंभीर बिमारियां हैं केवल उनी को प्रात्मिक्ता तोर पे जाए कोविड डी वैक्सीन का टीका दिया जाएगा और नॉर्मल बच्चों को अ हुँमीद करें के फरवरी और मार्च के आसपास हैं दूसरी बात सर एक चीज और भी है कि कुछ केटेग्री तैकिया है कि कौन से बच्चों को इसमें शामिल किया जाएगा को मॉर्बिडिटी में उसके लिए हम लोगों की एंटाइगी की मीटिंग होनी है और वो जल्द ह आप लोगों के सामने आ जाएगी है उसको हम सारवजिनिक कर देंगे कि किस तरीके से उन बच्चों तक पहुचा जा सके और उन बच्चों को ठीका लग सके एक चीज को लेकर है कि कई राज्यों में बड़ी ही संशे की सिती है कई राज्यों में तो स्कूल तो बड़े नहीं खूला है उसके लिए क्या किना चाहिए इस कूल सब चाहिए के लिए ऑदो कि जिन घरों में बच्चे हैं महा पर सब ही माता-पिता और घरके अन्य वैस्क को ठीका लग बड़ेना चाहिए और साथ कि जिस स्कूल ने जा रहे हैं वहाँ पर टीचर्स और बाकी करम- जारीगर्ण, ड्राइवर इन सब को टीका मिल जाना चाहिए तो इस तरीके से बच्चा एक सुरक्षित आवरण में रहता है और बच्चों का जो बुख्य इस महमारी में जो हिस्सा रहा है कि वो खुद इतना बिमार नहीं होते लेकिन इंफेक्शन एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में हो जाता है और बच्चों से आपस में फैल करके बड़ों में फैलता है तो अगर मैं उसको एक सुरक्षित रोग प्रतिरोधक टीके की वज़े से अगर उसको मिलता है आवरण मिलता है तो बच्चों को स्कूल खोले जा सकते हैं उनकी बौत धिख शमता के लि